Good morning students, class five, chapter six, Sarvanaam. Sarvanaam क्या होता है बच्चों? संज्ञा के स्थान पर जो शब्द प्रयोग किए जाता है उसे Sarvanaam कहते हैं, जैसे वह, तुम, हमको। Sarvanaam के छह भेद होते हैं: पुरुषवाचक, अनिश्चयवाचक, निश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक और निजवाचक। Sarvanaam हम पढ़ते आ रहे हैं, आज हम ये दोबारा से एक बार इसको देखते हैं, इसका रिवीजन देखते हैं। पुरुषवाचक Sarvanaam वो Sarvanaam होता है जो बोलने वाला, सुनने वाला, बोलने वाला वक्ता या किसी अन्य व्यक्ति से कहता है, बोलने वाला सुनने वाले से कहता है, उसे पुरुषवाचक Sarvanaam कहते हैं, जिसके तीन भेद होते हैं: उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। अब उत्तम पुरुष क्या होता है? हम उत्तम लगाते हैं अपने लिए, उत्तम पुरुष मीन्स हम, बोलने वाला। मध्यम पुरुष जिससे बात कर रहे हैं, और उत्तम पुरुष जिसके बारे में बात हो रही है, उत्तम पुरुष जिसके बारे में बात हो रही है। तो उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। दूसरा Sarvanaam है निश्चयवाचक। निश्चयवाचक Sarvanaam जो होता है, जो किसी निश्चित व्यक्ति, व्यक्ति या स्थान के लिए होता है, उसे निश्चयवाचक कहते हैं। वह, यह, यही, वही, इसी, उसी आदि। यह कोई नया काम नहीं है, उसी ने मेरी पुस्तक ली थी। अब अनिश्चयवाचक, जिसमें निश्चय नहीं है, कुछ भी फिक्स नहीं है, उसे निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक कहते हैं। उसने कुछ खाया, अब कुछ खाया, क्या खाया ये तो पता नहीं है। बाहर कोई खड़ा है, अब कोई है, कोई पता नहीं कि कोई कौन है, तो वो है अनिश्चयवाचक। नेक्स्ट आता है प्रश्नवाचक। प्रश्नवाचक, प्रश्न जब हम करते हैं तो उसको प्रश्नवाचक कहते हैं, जिसमें प्रश्न किया जाए। प्रश्न करेंगे तो क्या आएगा? कौन, क्या, किसका, किसे, किन्हें, ये प्रश्नवाचक है। तुम क्या कर रहे हो, प्रश्नवाचक। डिब्बे में क्या है, प्रश्न है। क्या, किसका, ये प्रश्नवाचक है। नेक्स्ट है संबंधवाचक, जो रिलेशन बताता है, जो Sarvanaam शब्द वाक्य के दूसरे Sarvanaam शब्दों के साथ संबंध प्रकट करता है, वो संबंधवाचक होता है। जैसे जो सो, अगर मगर, जो करेगा सो भरेगा, तो जो और सो का संबंध है। अगर गलत काम करोगे तो डांट भी पड़ेगी, अगर और तो के बीच में संबंध है। ऊपर लिखे वाक्यों में जो सो तथा अगर तो शब्द संबंध का बोध कराते हैं, अतः ये संबंधवाचक Sarvanaam हैं। निजवाचक Sarvanaam, जिन Sarvanaam शब्दों का प्रयोग अपनेपन का बोध कराने के लिए स्वयं के लिए किया जाता है, उन्हें निजवाचक कहते हैं। निज अपने लिए, स्वयं के लिए, खुद के लिए, अपने आप के लिए।
मैंने यह चित्र स्वयं बनाया है, वह अपने आप ही चला गया। हमने अपना कार्य, हमें अपना कार्य खुद ही करना चाहिए। अब एक्सरसाइज देखेंगे। Sarvanaam किसे कहते हैं, ये हो गया हमारा, बता दिया मैंने आपको। Sarvanaam के कितने भेद हैं ये भी मैंने आपको बता दिया है कि Sarvanaam के छह भेद हैं। दिए गए वाक्यों में प्रयुक्त गलत Sarvanaam शब्दों को सही करके लिखिए। वह आ गया, सॉरी वो आ गया। अब वो आ गया में क्या होगा, वो की जगह पर वह आएगा, वह आ गया। वह ने खीर खाई, उसने खीर खाई। उसने उसका काम किया, उसने अपना काम किया। वे खेत हमारा है, वह खेत हमारा है। नेक्स्ट एक्सरसाइज देखें। रेखांकित संज्ञा शब्दों के स्थान पर उचित सर्वनामों का प्रयोग करके वाक्य पुनः लिखिए। राजीव राजीव की बहन के साथ राजीव के स्कूल गया। राजीव अपनी बहन के साथ उसके स्कूल, राजीव अपनी बहन के साथ, राजीव की बहन के साथ अपनी बहन के साथ राजीव के स्कूल गया, अपने स्कूल गया। अध्यापिका ने श्याम से कहा, श्याम की जगह ज, जाकर जगह बैठो। अध्यापिका ने श्याम से कहा, अपनी जगह जाकर बैठो। शिवानी ने विनीता से कहा, शिवानी विनीता की बात याद रखेगी। शिवानी ने विनीता से कहा, वह उसकी बात याद रखेगी। नेक्स्ट देखिए, पिताजी ने आकाश से कहा, आकाश की किताब लाओ। पिताजी ने आकाश से कहा, अपनी किताब लाओ। अब नेक्स्ट है, Sarvanaam के सभी भेद लिखकर उनका एक एक वाक्य बनाइए। ये आप अपने आप करेंगे। आपको Sarvanaam के भेदों के नाम लिखने हैं और उनसे रिलेटेड एक एक वाक्य बनाना है। आप एग्जाम्पल से इनको देख सकते हैं। उचित विकल्प के सामने लगाइए, टिक लगाइए। इनमें से कौन सा शब्द पुरुषवाचक Sarvanaam नहीं है? वह, कौन, तुम, मैं। कौन जो है वो पुरुषवाचक Sarvanaam नहीं है, ये प्रश्नवाचक Sarvanaam है। Sarvanaam के किस भेद के अंतर्गत किसका आता है, किसका क्या आता है? प्रश्न जब हम पूछते हैं तो आता है ना क्या, किसका, तो किसका प्रश्नवाचक है। इनमें से कौन सा शब्द Sarvanaam नहीं है? नहीं, Sarvanaam नहीं है। कैसे भी Sarvanaam है, कुछ भी Sarvanaam है, हम भी Sarvanaam है, नहीं Sarvanaam नहीं है, तो नहीं पे टिक लगेगा। ठीक है, इस प्रकार हमारा ये Sarvanaam पाठ कंप्लीट हो गया। धन्यवाद।